Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे वर्कशीट नंबर 15। ये असेसमेंट वर्कशीट है आपकी और ये वर्कशीट आपके लिए twenty fourth of January two thousand twenty two के लिए शेड्यूल की गई है। विषय विज्ञान रहेगा क्लास टेंथ, ठीक है, यानी साइंस की जो है आपको असेसमेंट दी गई है। और ये असेसमेंट आपको जो आपका चैप्टर है विद्युत, उसके रिगार्डिंग आपको ये असेसमेंट दी गई है, जिसमें आपके ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन दिए गए हैं, न्यूमेरिकल हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो आपको सॉल्व करने हैं। सो, आप देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे क्वेश्चंस जो दिए गए हैं एक बार उसको देख लेते हैं हम। A B C D E और एफ पार्ट दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है, क्वेश्चन नंबर थ्री के दो पार्ट दिए गए हैं ए और बी, ठीक है, तो इनको हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तो आइए बच्चों पहले हम फर्स्ट पार्ट जो है वो जो है डिस्कस करेंगे। पहला जो प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो ए दिया गया है, चालक में एक मिनट में 150 कूलाम का आवेश प्रवाहित होता है, इससे प्रवाहित विद्युत धारा ज्ञात कीजिए। तो इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित जो हो रही है वो हमें ज्ञात करनी है। तो देखिए आई जो दिया गया है वो क्या होता है, क्यू बाई टी। यहाँ पे आपको क्यू दिया गया है 150 कूलाम और टाइम आपको दिया गया है एक मिनट, जिसको हम सेकंड में बदल लेंगे, ठीक है। तो आपका आंसर क्या रहेगा, I will be equal to Q by T. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 150 बाई सिक्सटी, तो आंसर रहेगा आपका 2.5 एम्पियर। ये जो है आपका आंसर यहाँ से हो जाएगा। बी प्रश्न है, उन कारकों की सूची बनाइए जिन पर चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। तो जो चालक का प्रतिरोध है वो चालक की लंबाई पर निर्भर करता है। आप साथ साथ लिखेंगे R is directly proportional to L, चालक के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, R is inversely proportional to A, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो इसको हम यहाँ से लिख सकते हैं final R is equal to rho L by A, ठीक है। रो जो है यहाँ पे क्या है, प्रतिरोधकता है, तो ये आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा। सी पार्ट दिया गया है, एक विद्युत प्रतिरोध में एक विद्युत परिपथ है, उसमें पाँच ओम और दस ओम के दो प्रतिरोधक श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। दोनों प्रतिरोधों से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा की तुलना कीजिए। तो श्रेणी क्रम में हमेशा जो प्रतिरोध है जो है दोनों प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा आपको बतानी है। तो दोनों प्रतिरोध में जो विद्युत धारा रहेगी वो क्या रहेगी, समान रहेगी, क्योंकि जो प्रतिरोध है वो किस में जुड़े हुए हैं, वो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। अगर समानांतर क्रम में जुड़े हुए होते हैं तो जो विद्युत धारा है वो अलग अलग हो जाती है, लेकिन श्रेणी क्रम में चाहे कितने भी ओम के प्रतिरोध जुड़े हुए हों उनमें से विद्युत धारा समान जो है वो प्रवाहित होती है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है डी पार्ट, जूल का तापन नियम लिखिए और इसे गणितीय व्यंजक भी लिखिए। तो इस नियम के अनुसार किसी विद्युत चालक के अंदर ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होने की दर उस चालक के प्रतिरोध और उसमें प्रवाहित धारा के वर्ग के गुणनफल के समानुपाती होती है। यानी इसमें क्या लिखेंगे, H is equal to I square R T, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या है कि देखिए इसमें आप कुछ इस तरह से भी लिख सकते हो, H is directly proportional to I square, H is directly proportional to R और H is directly proportional to time. तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, H is equal to I square R T, ये आ जाएगा। क्लियर है? तो इसमें क्या है, आई जो है विद्युत धारा है, आर प्रतिरोध है और टी जो है वो समय है। तो ये इसका गणितीय व्यंजक रूप हो जाएगा, H is equal to I square R T. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी पार्ट तक हम कर चुके हैं। ई पार्ट है 220 वोल्ट विभव पर 10 एम्पियर विद्युत धारा के लिए 88 ओम के कितने प्रतिरोधक समांतर में जुड़े हुए हैं। तो ये आपको निकालना है कि यहाँ पर आपको बताना है कि कितने प्रतिरोधकों को हम समांतर में जोड़ें कि उनसे 10 एम्पियर विद्युत धारा जो है वो प्रवाहित हो। तो ये आंसर आपको निकालना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ से कर लेंगे, V दिया गया है 220 वोल्ट, I दिया गया है 10 एम्पियर, यहाँ से R निकाल लेंगे, R बराबर है V बटे आई, तो कितना आ जाएगा, 22 ओम आ जाएगा। उसके बाद हमें जो ये R निकला है ये R इक्विवेलेंट निकला है, ठीक है, यानी उसमें हमें तो बस ये निकालना है ना कितने प्रतिरोध जुड़े हुए हैं। तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू हमारे पास 22 आ गई है, वन बाय आर वन, अब यानी इसके साथ कई सारे प्रतिरोध जुड़े हुए हैं, यानी हमने मान लिया कि एक्स प्रतिरोध यहाँ पर जुड़े हुए हैं। तो one by R equivalent is equal to one by eighty eight plus one by eighty eight, ऐसे एक्स जुड़े हुए हैं। तो बस एक्स का मान हम यहाँ पे निकाल लेंगे। एक्स का मान आपका यहाँ पे इससे कट जाएगा तो चार आ जाएगा। तो यहाँ पे कितने प्रतिरोध जुड़े हुए हैं, चार प्रतिरोध जो है वो इस तरह से किसमें जुड़े हुए हैं, वो ऐसे करके और समानांतर जो है एक दूसरे के वो जुड़े हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया गया है एफ पार्ट दिया गया है, चार ओम, आठ ओम, बारह ओम, चौबीस ओम के चार प्रतिरोधकों के संयोजन से प्राप्त उच्चतम और निम्नतम प्रतिरोध की गणना करनी है। तो देखिए उच्चतम प्रतिरोध कब होता है, उच्चतम प्रतिरोध होता है जब सारे के सारे जो प्रतिरोध हैं वो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हों, और निम्नतम होता है जब वो समानांतर जुड़े हुए यानी पार्श्व क्रम में जुड़े हुए हों। तो बस हमें उच्चतम निकालना है तो सबको जो है श्रेणी में जोड़ दो, और निम्नतम निकालना है तो सबको पार्श्व में जोड़ दो। तो यहाँ से इसका आंसर कर लेंगे, ठीक है। आपका एक्सरसाइज क्वेश्चन है ये, जब चारों को श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है तो मान उच्चतम होता है, तो चार प्लस आठ प्लस बारह प्लस चौबीस तो आ गया अड़तालीस ओम। और जब चारों को पार्श्वक्रम में संयोजित किया जाता है तो प्रतिरोध का मान जो है वो निम्नतम होता है, तो इनको हमने सबको पार्श्वक्रम में जोड़ दिया, एक बटे चार प्लस एक बटे आठ, ठीक है, और एक बटे बारह प्लस एक बटे चौबीस, तो हमारा आंसर यहाँ से क्या आ जाएगा, एक बटा दो, यानी फिर हमने इसको पलट दिया are to निकालने के लिए, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, टू ओम जो है यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर, तो ये जो है आप इसमें कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, एक परिपथ आरेख बनाइए जिसमें छः वोल्ट की बैटरी और जो है पाँच ओम, आठ ओम, बारह ओम के प्रतिरोध जुड़े हुए हों, एक कुंजी है और सभी जो है श्रेणी क्रम में हों। परिपथ में कुल विद्युत धारा बतानी है और आठ ओम प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर की जो है गणना आपको करनी है। क्लियर, तो आइए बच्चों करते हैं इसका आंसर। तो सबसे पहले हम आरेख बनाएंगे।
सो बच्चों सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या बनाना है, आरेख बनाना है। तो ये जो है इस तरह से आप आरेख बना लेंगे, ठीक है। तो पाँच ओम, आठ ओम, बारह ओम, ये तीन जो है प्रतिरोध जोड़ने हैं और यहाँ पे छः वोल्ट की बैटरी है और कुंजी है। तो ये तो हो गया आपका एक तरह से फर्स्ट पार्ट का आंसर। दूसरा जो पार्ट आपसे पूछा गया है कि आपको इसमें कुल करंट बताना है कि कितना इसके अंदर से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। तो यहाँ से आप जो है इसका आंसर कर लेंगे, इसी में हम कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा जो है एडजस्ट कर लेंगे। कुल प्रतिरोध, ठीक है बच्चों, कुल प्रतिरोध जो है पहले हम निकालेंगे। कुल प्रतिरोध कितना है इसका, पाँच जमा आठ जमा बारह, कितना हो गया, पच्चीस ओम हो गया। अब हमें तो करंट निकालना है, तो वी कितना दिया गया है, छः वोल्ट दिया गया है, और आई हम निकाल लेंगे तो आई क्या हो जाएगा, वी बटे में आर। तो वी कितना है हमारे पास छः और बटे में कितना है पच्चीस, ठीक है। तो आंसर हमारा जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा zero point two four ampere. यहाँ से जो है आपका एक तरह से सेकंड पार्ट का आंसर यहाँ से हो जाएगा। तो ये बिल्कुल एज इट इज़ लिख लीजिए, पच्चीस ओम टोटल आर आएगा, वी छः वोल्ट दिया गया है, आई जो है वी बटे आर हो जाएगा छः बटे पच्चीस, जो zero point two four ampere इसका आंसर हो जाएगा। ये सेकंड का हो गया, वीडियो पॉज करके कर सकते हो। अब हम करेंगे तीसरा, ठीक है। तीसरे पार्ट में क्या कहा गया है आपसे कि जो ये आठ ओम है उसके साथ आपने एक वोल्ट मीटर जोड़ दिया। अब इसकी यानी यहाँ इसकी जो है आपको यहाँ पे मान बताना है कि यहाँ पे विभवांतर का मान जो है वी का मान कितना रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए बहुत आसान है। अभी हमने आई की वैल्यू निकाली ज़ीरो पॉइंट टू फोर एम्पियर, क्योंकि करंट तीनों में सेम रहेगा, ठीक है। और V की वैल्यू क्या है हमें निकालनी है, और R की वैल्यू हमें दी गई है आठ ओम। हमें आठ ओम वाले से निकालनी है तो हम आठ ओम ले लेंगे, पाँच से निकालनी होती पाँच ले लेते, ट्वेल्व से निकालनी होती ट्वेल्व ले लेते। तो यहाँ से V is equal to क्या आ जाएगा, I R. आई जो है ज़ीरो पॉइंट टू फोर है, आर जो है हमारा आठ है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा वन पॉइंट नाइन टू वोल्ट। इसको इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आंसर आएगा one point nine two volt. ये हमारा थर्ड का आंसर हो जाएगा, थर्ड पार्ट का मतलब, ठीक है, जो हमसे पूछा गया है। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन समान बल्ब हैं B one B two B three, चित्र में दर्शाए अनुसार संयोजित है। तो तीनों बल्ब जो है एक दूसरे से क्या है, समानांतर श्रेणी में जुड़े हुए हैं। जब तीनों बल्ब चमकते हैं तो एमीटर ए का पठन तीन ए होता है। जो जब तीनों बल्ब जल रहे होते हैं तो एमीटर का पाठ्यांक जो है वो कितना होता है, तीन एम्पियर। क्लियर है। यदि बल्ब बी वन फ्यूज हो जाए तो अन्य दो बल्बों की चमक पर क्या प्रभाव होगा। तो बेटा देखो, ये तीनों के तीनों जो है समानांतर श्रेणी में जुड़े हुए हैं, तो तीनों में एक फ्यूज हो जाए तो बाकी दो पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा समानांतर श्रेणी में, ठीक है। अगर श्रेणी क्रम में होते तो ये तीनों अगर एक भी फ्यूज हो जाता तो सारे खराब हो जाते, लेकिन समानांतर में है तो इसीलिए दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ से आंसर लिख देंगे, यदि बल्ब बी वन फ्यूज हो जाए तो बाकी दो बल्ब की चमक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि यह समानांतर श्रेणी में जुड़े हुए हैं, ठीक है।
उसके बाद देखिए दूसरा है, यदि बल्ब बी टू फ्यूज़ हो जाता है तो A one, A two, A three और ए के पाठ्यांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ से आपको जो पूछा गया है कि मान लीजिए बी टू फ्यूज़ हो गया तो ए वन, ए टू और ए थ्री यानी एमीटर में क्या रीडिंग रहेगी वो आपको यहाँ पर बताना है। क्लियर। और ए का जो पाठ्यांक है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए ए टू में करंट जो है वो ज़ीरो रहेगा, ए टू तो ज़ीरो हो गया, यहाँ तो करंट ही नहीं आ रहा, ये तो ख़राब हो गया। और बी वन में क्या होगा, बी वन में एक एम्पियर शो होगा, बी थ्री में भी एक एम्पियर होगा और ए में टोटल जो है वो कितना हो जाएगा, वन प्लस वन जो है दो एम्पियर हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ से आप लिख देंगे यदि बल्ब बी टू फ्यूज़ हो जाए तो एमीटर ए टू का पाठ्यांक जीरो हो जाएगा, एमीटर ए वन और ए थ्री में करंट एक एम्पियर यानी समान रहेगा। तो यहाँ पे आप लिख देंगे अब कुल क-, कुल जो है, कुल यहाँ पे लिख देंगे कुल करंट या कुल जो है आप लिख देंगे। अब इसमें क्या हो जाएगा, कुल क्या हो जाएगा, A one plus A two plus A three, ठीक है, यानी ए वो किसके बराबर रहेगा, ए वन एक है, ए टू ज़ीरो है और ए थ्री वन रहेगा, तो टोटल कितना रहेगा, टू एम्पियर। तो एमीटर में जो कुल आपको विद्युत धारा का यहाँ पे रहेगा ए में वो रहेगा टू एम्पियर। तो ये जो है आपका सेकंड का पूरा आंसर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थर्ड दिया गया है, थर्ड क्वेश्चन क्या है, यदि तीनों बल्ब एक साथ चमकते हैं तो परिपथ में कितनी शक्ति का क्षय होता है। तो आपको बताना है कि यहाँ पे कितनी शक्ति है, शक्ति यानी पी, पी बराबर है वी इंटू आई। क्लियर। तो तीनों बल्ब चलते हैं तो आई हमारा तीन एम्पियर हो जाएगा, वी हमें दिया गया है 4.5 वोल्ट, बस दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ से हम थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे कर रहे हैं, P is equal to V into I, P हमारे पास V जो है दिया गया है 4.5 इंटू में I दिया गया है 3, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका 13.5 जो है आपका वॉट, पावर की शक्ति की यूनिट क्या होती है वॉट, तो ये जो है आपका आंसर हो जाएगा थर्ड वन का, यहाँ से कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए विद्युत ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई क्या है और इसे जूल के रूप में निरूपित कीजिए। तो विद्युत ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई क्या है, किलो वाट प्रति घंटा, तो व्यावसायिक इकाई रहेगी किलो वाट प्रति घंटा, ठीक है, ये रहेगी। और इसे जूल में करना है तो वन किलो वाट आवर, ये जो है किसके बराबर होता है, three point six into ten raise to the power six joule के बराबर होता है। तो ये आपका बी पार्ट का आंसर हो जाएगा। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की साइंस की असेसमेंट। आई होप सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। कोई भी डाउट है बच्चों तो पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।